हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज हम आपके साथ शलगम की एक बहुत ही टेस्टी रेसिपी लेकर आए हैं। जैसे कि नॉर्मली शलगम हम बनाते हैं तो कई बार ऐसा होता है कि उसके अंदर कुसैलापन सा आ जाता है और सब्जी टेस्टी नहीं बनती है। आज हम आपके साथ एक ऐसी रेसिपी शेयर करेंगे जिसमें आपकी जो सब्जी है वो भी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी और आप इसे बनाकर खाओगे तो आपको मज़ा आ जाएगा। तो चलिए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने फ्रेश शलगम लिए हैं। एक बंच मैंने शलगम का लिया है, जैसे कि ये तकरीबन तकरीबन 600 से 700 ग्राम शलगम होंगे। तो इसकी हमने डंडियाँ कट कर देनी है और शलगम को हमने पील कर लेना है। ये जो शलगम है आपने पुराने नहीं लेने हैं। कई बार ऐसा होता है कि कई दिन के शलगम पड़े होते हैं, हम उसकी सब्जी बना लेते हैं तो वो थोड़े कुसैले बनते हैं। यहाँ पे फ्रेश शलगम का यूज़ करेंगे। इनको हम अब छील लेते हैं। इनका जो छिलका है इसको उतार लेंगे और फिर इसे धो लेंगे अच्छी तरह। अब इसे हमने छील लिया है और अब मन चाहे आकार में काट लेंगे। मैं जैसे आलू को कट करते हैं सेम वैसे ही इसे कट कर लेती हूँ छोटे-छोटे टुकड़ों में। और इस, इस सब्जी में हम एक आलू भी डालेंगे। जैसे कि कई बार होता है कि जो शलगम की सब्जी है बच्चे नहीं खाते हैं, तो आप एक बार आलू उसमें डाल के देखिएगा तो बच्चों को पता भी नहीं चलेगा ये किस चीज़ की सब्जी है और बहुत ही टेस्टी बनेगी। जो इसमें हल्की सी कड़वाहट होती है शलगम में वो भी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी आलू डालने से। तो मैंने सभी सब्जियों को चॉप कर लिया है। अभी हम इसके पानी में डालकर अच्छी तरह धो लेंगे। 2 से 3 पानी में मैं धो लेती हूँ इसको और स्टेन कर लेती हूँ। अभी कढ़ाई हमने रखी है गर्म होने के लिए, उसके अंदर तेल डाल देते हैं। तेल हमने 2 बड़े चम्मच इसके अंदर ऐड किए हैं। यहाँ पे सरसों का ऑयल भी आप यूज़ कर सकते हैं। मैंने इसके अंदर 1 चम्मच जीरा डाल दिया है। जीरे को अच्छी तरह क्रैकल कर लेंगे। जब जीरा अच्छी तरह क्रैकल हो जाएगा तब इसके अंदर डाल देते हैं लहसुन की पेस्ट। लहसुन और अदरक की मैंने इस तरह क्रश कर लिया है अच्छी तरह। इसको हम थोड़ा सा भून लेंगे। लहसुन जब थोड़ा सा भुन जाएगा तो इसके अंदर 2 कटे हुए प्याज डाल दिए हैं मैंने। प्याज को हमने बिल्कुल बारीक चॉप कर लिया है। मैंने इसकी पेस्ट नहीं बनाई है, इसको चॉप किया है। पेस्ट करने से जो प्याज है वो काफ़ी लेट भुनता है, जो चॉप किया हुआ प्याज काफ़ी जल्दी भुन जाता है। यहाँ पे नमक हमने अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसके अंदर डाल दिया है। यहाँ पे हम डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्च। कश्मीरी लाल मिर्च से थोड़ा कलर आएगा। धनिया पाउडर डाल देते हैं 1 चम्मच के करीब और थोड़ी सी इसके अंदर हल्दी डालेंगे। हल्दी हमने आधा चम्मच ही डाला है। अब इन मसालों को थोड़ा सा भून लेते हैं। जब मसाले अच्छी तरह भुन जाएंगे तब इसके अंदर डालेंगे चॉप किए हुए टमाटर, एक टुकड़ा अदरक का और 3 से 4 हरी मिर्च। मैंने इकट्ठा ही चॉप कर लिया है सभी चीज़ों को और इसके अंदर डाल के थोड़ा सा पका लेते हैं। और यहाँ पे अब हमने 1 कप मटर डाले हैं। मटर आप बॉईल करके भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने फ्रेश मटर का यूज़ किया है। और इसे अब हमने थोड़ा सा इसके साथ मसाले के साथ कुक कर लेना है। और यहाँ पे मैं थोड़ा सा धनिया डाल रही हूँ। धनिया को थोड़ा सा पहले मसाले के साथ भून लेंगे तो इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो ये देखिए मसाला हमारा बहुत अच्छा भुन गया है। अब मैं थोड़ा सा इसके अंदर पानी डालूंगी। पानी डालकर इसको हमने ढक के पका लेना है ताकि जो मटर हैं वो बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएं और मसाला अपना ऑयल भी छोड़ दे।
तो देख सकते हैं मसाला हमारा बहुत अच्छा भुन रहा है और इसने कलर भी काफ़ी अच्छा छोड़ दिया है। अब हमने इसके अंदर कटी हुई सारी सब्जियाँ अपनी डाल देनी है, जैसे शलगम और आलू को हमने कट करके रखा था, उन्हें हम इसके अंदर डाल देते हैं। तो इनको मैंने वॉश करके रखा हुआ था। अब हम इसके अंदर डालकर इसको मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके हमने अब पकाना है इसको चार से पाँच मिनट तक, जब तक ये सब्जियाँ हमारी सॉफ्ट नहीं हो जाती हैं। अब हम इसके अंदर कुछ नहीं डालेंगे और इसे अब ढक कर हम कुक कर लेंगे चार से पाँच मिनट के लिए, जब तक ये सब्जियाँ अच्छी तरह पक जाती हैं। तो ये सब्जी है जो बहुत ही टेस्टी बनकर रेडी होती है, आप एक, एक बार ट्राई करके देखिएगा। तो लीजिए अब हमने इसे ढक दिया है और सात मिनट के बाद मैंने ढक्कन को उतारा है तो सब्जी हमारी काफ़ी अच्छी कुक हो गई है। अब इसके ऊपर से थोड़ा सा डाल देते हैं धनिया और सब्जी हमारी रेडी है। ये जो सब्जी बनी है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। आप इसे पूड़ी के साथ सर्व कीजिए, रोटी के साथ सर्व कीजिए, चावल के साथ, आपको बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी। ऊपर से थोड़ा सा गरम मसाला डाल देंगे, इससे इसका टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। तो लीजिए शलगम की सब्जी हमारी बनकर तैयार हो गई है। अब हमने इसे सर्व करना है, गर्मा गर्म सर्व कीजिए। आपको ये रेसिपी कैसी लगी है आप हमें बताइएगा ज़रूर। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आगे हम किसी नई रेसिपी के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।